भारत के सभी राजभवनों में एक बस भवन होना चाहिए 36 राजजी और केंदर शासित प्रदेशों में तुरन बस अड़ा बनाने का टेंडर निकलना चाहिए और ये टेंडर उस विधायक को दिया जाना चाहिए जिसने कभी न कभी सरकार बदलने के वक्त पाला बदला हुए हम पत्रकार भले कहते रहें कि पैसे से यह सब पाला बदल लेते हैं मगर किसी ने उस पैसे को अपनी आँखों से आज तक नहीं देखा है यहां तक की आयकर विभाग ने भी आज तक किसी को नहीं पकड़ा भारत में यह हमारे देश में 4,120 विधायक हैं 100 करोड दिये जाने के निराधार आरोप के हिसाब लगाईए तो 4,12,000 होते हैं कितने पैसे तो हमारे उद्योग पती चलते फिरते बैंकों से करज लेकर वापस भी नहीं करते जिने हम इंगलिश में NPA कहते हैं हमारे विधायक विधायक बनने के लिए चुनाव में कितना खर्च करते हैं किसी को नहीं मालूम क्योंकि उन्हें चुनाव आयों को सिर्फ और सिर्फ 16,00,000 का हिसाब देना पड़ता है बाकी खर्चे का हिसाब किताब उन्हें किसी को नहीं देना पड़ता है इसलिए कितना खर्चा किया ये सिर्फ विधायक ही जानते हैं जो भी विधायकों को सौ करोड दिये जाने से उत्साहित हैं, उन्हें जानकर निराशा होगी कि बीजेपी ने इसका खंडन कर दिया है। JDS and Congress does politics through. We are not in habit of doing horse trading in any kind. जो भी जानकर से WhatsApp कॉल किये रहता है। उस दिल्ली में बैंगलूरू से शिकायत आई है कि करनाटर की सरकार BJP नेताओं के फोन टैप कर रही है। ये बात बहुत दुख वाली है, BJP नेताओं ने WhatsApp कॉल का सहरा क्यों नहीं लिया। मैं तो फोन टैपिंग की शिकायत पर मजा कर रहा था, मगर जब शिकायत का पत्र देखा तो non-serious से serious हो गया। देखा कि Bengaluru Central से BJP सांसत PC Mohan ने ग्रिमंतरी राजनाज सिंग को पत्र लिख दिया बकायदा कि करनाटर की सरकार उनके नेताओं के फोन टैप कर रही है। कर जवाब देंगे जैसे ऐसा कुछ होता ही नहीं हो मुस्कराते इसलिए ताकि कहना ना पड़े कि ऐसा कुछ होता है। हस्ते हस्ते राजनाजी मुड जाएंगे और आप अपने फोन की तरफ देखते रह जाएंगे। कोई बुरा ना माने आज मैं सिरियस नहीं हूँ क्योंकि करनाटर की घटना बताती है कि हम समविधान को लेकर हर समय सिरियस नहीं रहते हैं। मजाक भी करते हैं, कभी-कभी धज्यां भी उड़ाते हैं। समविधान सिर्फ पालन करने के लिए नहीं होता, धज्यां उड़ाने के लिए भी होता है। ऐसा हमने कई बार साबित किया है। इंडिया का लोकतंत्र खत्रे से बाहर निकलाया है, वो अब खत्रा इंजॉय कर रहा है, उसको मजा आ रहा है। रिसॉर्ट में बंद करनाटा के विधायकों को एक चेतावनी हैं। अगर उनके रिसॉर्ट पर एंडि टीवी इंडिया आ रहा है तो तुरंत लोकल चैनल छोड़कर प्राइम टेम लगा लें। कोई भी फोन से 100-200 करोड देने का ओफर करें तो फोन पर बिल्कुल हा ना कहें। अपने फोन की रेकॉर्डिंग भी चालू कर लें। फोन करने वाले से आधार नमबर मांग लें। अपने दूसरे वाले फोन पर तुरंत उसके बारे में गूगल सर्च करें। यही इस नाम का आदमी जहां से फोन आ रहा है उस पार्टी में है भी या नहीं। हो सकता है कि कोई न्यूस चैनल वाला उनका स्टिंग कर रहा हूँ। कोबरा पोस्ट को भी फोन कर चेक कर लें कि आजकल आप लोग तो स्टिंग नहीं कर रहें। इलेक्ट्रोनिक ट्रांसफर से पैसा लेने की बेवकूफी बिलकुल ना करें। अपने बैंक खाते का IFSC कोड किसी को ना दे। पैसा मिलने की बाद दूसरे विधायक को ना बताएं। साथी विधायक को कभी भी सही रकम ना बताएं। साथी विधायक को जादा मिल सकता है। इसका आप कुछ नहीं कर सकते। इसलिए हमेशा जादा पैसे मांगिए मेरी मांग है कि त्रिशंको विधानसभा की स्थिती में चुनाव आयोग विधायकों के सिंगापूर या कोची ले जाने का खर्चा भी चुनाव खर्चे में शामिल कर दे विधायकों को बस में ले जाना हवाई जाना साबित करता है कि चुनाव अभी पूरा नहीं हुआ यह मेरी मांग है रिसॉर्ट का नाम सुनते ही विधायकों से इर्शिया होने लगती है पता नहीं नेट्फलिक्स पर वे गेम आफ त्रोन देख रहे होंगे हर प्लेट पर कबाब और कटलिट लुड़क रहे होंगे थोड़ा खाते होंगे थोड़ा छोड़ देते होंगे आखिरी इन रिसॉर्ट में ऐसा क्या है जहां जाते ही विधायक अपनी पार्टी के प्रती लॉयल यानी निश्वान हो जाते है इने किसी आश्रम या धर्मशाला में क्यों नहीं ठहराया जाता धार्मिक भी हो जाते करनाटक और गोवा के रिसॉर्ट में इसा क्या है पिछले ही साल गुज्राथ कॉंग्रेस के अपने विधायकों को लेकर गुज्राथ कॉंग्रेस बैंगलूरू के रिसॉर्ट में चली गई जब अहमत पतिल को राजस्बा का सदसे बनना था और विधायक उधर उनके देशित में कॉंग्रेस छोड़ रहे थे उन विधायकों ने कुछ लिया या नहीं लिया ये किसी को ना बताया ना पता चला 1984 में एंटी रमा राओ भी अपने विधायकों को लेकर करनाटक के रिसॉर्ट में चले गए इस रिसॉर्ट में चंद्रावाबू नाइडू भी थे 2002 में विलास राओ देशमुग भी अपने विधायकों को लेकर करनाटक के रिसॉर्ट में गए थे अगर आप रिसॉर्ट खोलने का स्टार्ट अप शुरू करने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले करनाटक में ही प्लोट लें मैं रिसॉर्ट को लेकर सीरियस हूँ अगर आपके पास रिसॉर्ट है तो बिल्कुल अभी ना बेचे अगर ना चल रहा हो तो एक ना एक दिन विधायकों से भरी बस आपके रिसॉर्ट में जरूर आएगी डेखे इस बस को चलते चलते रात हो गई है अब ये कहीं तो रुकेगी विधायकों को चाय, पानी और सुच्टा के लिए कहीं तो उतरना पड़ेगा अब पता नहीं ये बस डीजल लेने के लिए भी रुक रही है या नहीं हवा से तो नहीं चल रही, विधायकों से भरी ये बस, क्या पता ड्राइवर का आधार काट कुमार स्वामी के पास है भी या नहीं, बस ही लेकर भाजपा दफ्तर चला जाए तो क्या होगा इस वक्त, कोई है जो राहुल गांधी को तुरंद बता दे, वैसे ये बस दिन से ही चल रही है, सोचिए सब के पास अपनी बड़ी-बड़ी गाड़ियां हैं, बस में तो कभी ना चले हैं, मगर इन विधायकों ने बस में चल कर दिखा दिया है, कि वे लालत से बचने के लिए, डल मदल से बचने के लिए बस में सवारी कर सकते हैं, ये दिखाया उनका सेकुलर है इस बस से कौन विधायक कब उतरकर सेकुलर से राष्टवादी बन जाए इसका दोस्ट ड्राइवर को ना दें इस वक्त कॉंग्रेस की चुनौती है कि उसके विधायक सेकुलर बने रहें बीजेपी को इस बस में से बैठे सिर्फ आठ राष्टवादी विधायक क की जरूरत है इतना ध्यान रखें कि पाला बदलने के बाद बार बार देशित देशित जरूर बोलें जरूरी नहीं कि पाला बदलते ही मदान के समय वे मदान के समय विधान सभा में पेट खराब होने का बहाना भी बना सकते हैं और अनुपस्तित हो सकते हैं विधान सभा इस तरह से वे करनाटा की जनता का भला कर देंगे। सोचे बीजेपी पर सौ करोड देने का आरोप लगा कर जेडियस ने कितना गलत किया। अच्छा हुआ खंडन हो गया वरना बीजेपी के ही विधायकों को कितना अफसोस होता कि काश कॉंग्रेस के टिकट से जीते होते या जेडियस के टिकट से तो उनकी कुछ इस वक्त वैल्यू भी होती। विधायक पाला बदलने से पहले ये ग्राफिक्स जरूर देख लें बहुत सिरियसली। किस पार्टी में बहतर है। इसके अलावा बीजेपी में जाएंगे तो दिल्ली आने पर शांदार हेड़कॉर्टर भी देखने को मिलेगा। जहां जीतने के बाद कल शाम प्रधान मंत्री और अमिश्शा पहुंचे। नजारा कितना भव्य है इमारत का विस्तार देखिये। महाशक्ती के नेता के सामने ये इमारत भी छोटा लग रहा है। फिर भी उसकी उचाई तो इतनी थी ही कि लगा कि कोई बालकनी से जहांक रहा है। जब उन्होंने बालकनी से हाथ हिलाया तो नीचे जमा हुए कारिकरताओं में जोशा गया। वे कम से कम दूर से अपने नेता को देख सके। जब प्रधान मंत्री मोधी अपने सफलतम अध्यक्ष अमिच शा को लेकर आगे बढ़े तो बाकी केंद्रियों मंत्री पीछे छूटते चले गए। किसी को यह न लगे कि वे वाकई छूट गए हैं अपना भी देखना पड़ता है इसलिए कुछ तेज कदम चलने लगे। अंत में हुआ यह कि राजना सिंगी ने मेकप करी लिया वे और बात था कि प्रधान मंत्री और पार्टी अध्यक्ष ने मुड़कर देखा तक नहीं और नहीं बुलाया या उनके लिए रुका। कल प्रधान मंत्री इतनी अच्छी जीत के बाद भी सिरियस लग रहे थे देखी यह उती है राजनी थी। पावर का जो बोड डिस्टेंस यानि दूरी से होता है वो नजदी की यानि क्लोजर से नहीं होता है। करनाटर की घटना ने मुझे सिरियस से नौन सिरियस इसीले बनाया। आज आप प्राइम टैम में हलका फुलका देखिये जब तक राजपाल से राजगवन से आधिकारी घोसना नहीं आ जाती कि यदुरप्पा को बुलावा भेज दिया गया है। जेडीयस और कॉंग्रेस के विधायक अगर अपनी पाटी में रहने का फैसला करते हैं, चेंज नहीं करते तो ये क्या-क्या मिस करेंगे वही बता रहा हूँ. अभी है हैट को हैटको दिखाया, उन्हें डिस्टेंस यानि दूरी से पावर देखने का मज़ा नहीं मिलेगा राहुल गांधी को देखिए कैसे आते हैं, पार्टी ओफिस और दस जन्पत के बीच एक फुटपात पकड़ लिया है, जब देखो इसी से आते जाते का वीडियो फुटेज दिखता है, इनके साथ चलने वाले सारे नेता इतने करीब चलते रहते हैं कि अगर राहुल रु आज के दौर में थोड़ी भविता होनी चाहिए, इस तरह बात बात में नजदीक आ जाने वाले नेताओं में वो बात नहीं होती है, जो दूरी बना कर रखने वालों में होती है, राहुल को परिवार की या बिमारी छोड़नी होगी और इन सारे नेताओं को खुद से इतन जो की बहुत जरूरी है, जो भी पाला बदलने वाले संभावित विदायकों को हलके में ले रहा है, मजाक उड़ा रहा है, परसनली मुझे बुरा लग रहा है, आप लोग प्लीज सीरियस हो जाईए, अब इस विजुल को देखकर किसी को चक्कर ना आ जाए, लग सकता है क प्रधान मंतरी राजपाल को कह रहे हैं कि यदुरप्पा के अलावा किसी को नहीं बुलाना है, वरना मैं दुबारा बुलाना बंद कर दूँगा, जबकि ये विजुल पुराना है, करनाटर के राजपाल मिलने पर, राजपाल बनने पर, राजपाल वजुभाई वाला व कोई करेंगे जो मोदी जी कहेंगे एक विधान सभा छोड़ने का दो दो बार इनाम यह उना बाद कॉंग्रेस के लोग भी राजिपाल के बारे में इस फैक का प्रचार जादा ना करें वरना वरना उनके विधायक भी प्रेरित हो सकते हैं वे कोई देश हितने पाकी विरोध भी फैसला ले सकते हैं अब वहुमत ना मिलने की स्थिती में और स्थाई विधायक ही स्थाई सरकार दे सकते हैं यह फर्मूला है बिना और स्थाई विधायकों के स्थाई सरकार नहीं बन सकती करनाटक में तो बिलकुल नहीं इसलिए विधायक एक दुसरे को शक की निगा से न देखें वे जो भी लेंगे किसी को पता नीचे लेगा जो भी करेंगे वही पता चलेगा जेडियेस कॉंग्रेस गठबंदन अपने स्थाई विदायकों को और स्थाई बनने से बचा सकते तो बचा ले करनाटक में समविधान की मर्यादा दाओं पर है राजपाल क्या कर लेंगे पुराने राजपालों की मनमानी का सहरा लेंगे या फिर समविधान की मर्यादा पर चलेंगे ये सब समस्याएं हैं